एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि युनहो जुआल को जाते हुए देखता है, फिर वो गुस्से से Aarang के पास आता है और उससे पूछता है कि जुआल यहाँ क्यों आया था। इस पर Aarang उसे सारी बातें बताती है और उसे ये भी बताती है कि उसने ली सियोरिम की डायरी जुआल को पढ़ने के लिए दी है ताकि उसे ली सियोरिम की फीलिंग्स के बारे में पता चले। Aarang की बातें सुनकर युनहो थोड़ा रिलैक्स फील करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग युनहो दोबारा उसी लेडी के पास जाता है जिसके पास वो Miryang अपनी माँ के बारे में पूछने के लिए आया था। युनहो उससे अपनी माँ के बारे में दोबारा पूछता है तो वो लेडी डरते हुए बताती है कि वो मुझसे लॉर्ड चोई के घर का पता पूछ रही थी। उस दिन मैंने आपसे ये बात नहीं बताई थी क्योंकि इस गांव में लॉर्ड चोई से रिलेटेड कोई बात नहीं की जाती। ये सुनकर युनहो वापस काउंटी ऑफिस आता है और दोलवे से कहता है कि मेरे फादर को एक लेटर भेजकर उनसे लॉर्ड चोई के बारे में पूछो, उन्हें पता होगा कि आखिर माँ लॉर्ड चोई से मिलने Miryang क्यों आई थी। इधर Aarang केयर टेकर लेडी की डेथ के बारे में बताने के लिए युनहो का वेट कर रही होती है और वो ये भी सोच रही होती है कि जेड एम्परर ने आखिर क्यों युनहो को वो फैन और हेयर पिन दिया था। वो हेयर पिन को ध्यान से देखती है, तभी उसे एक विजन नजर आता है जिसमें एक फुल मून की रात लीसी और रिम वॉक पर निकली होती है। तभी वो देखती है कि वही हेयर पिन लगाए एक लेडी जुआल के पास रिवर ब्रिज पर जाती है। शायद वो युनहो की माँ होती हैं। जुआल उन्हें लेकर कहीं जाने लगता है। इस विजन के नजर आने पर Aarang थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ जाती है। फिर शाम को वो उसे रिवर ब्रिज पर जाती है तो वहाँ जुआल भी आता है और उसे लीसी और रिम की डायरी वापस देता है और कहता है कि पहले तो मैं उन अफवाहों पर यकीन करता था जो लोगों ने फैलाई थी, पर अब जबकि मुझे सच्चाई का पता चल गया है तो मैं लीसी और रिम के लिए सॉरी फील कर रहा हूँ। मैं इस डायरी को रखने के काबिल नहीं हूँ, इसलिए तुम इसे अपने पास ही रखो। इतना कहकर जुआल वहाँ से चला जाता है। तो Aarang डायरी लेकर वापस आ रही होती है, तभी उसे दोबारा एक विजन नजर आता है जिसमें वो युनहो की माँ को पीछे से रुकने के लिए कहती है, पर वो नहीं रुकती। इस पर लीसी और रिम उन्हें रोकने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाती है तो पीछे से उनकी हेयर पिन उसके हाथ में आ जाती है, पर वो जुआल के साथ चली जाती हैं। इस विजन के नजर आने पर Aarang सोच में पड़ जाती है कि आखिर जुआल युनहो की माँ को लेकर कहाँ जा रहा था। फिर अंधेरा होता देख वो काउंटी ऑफिस वापस आ जाती है। इधर युनहो भी उसी का वेट कर रहा होता है। वो Aarang को अपनी माँ से हुई मुलाकात के बारे में बताता है और कहता है कि शायद मेरी माँ किसी पावरफुल मॉन्स्टर के कब्जे में है। Aarang पूछती है कि तुम अब क्या करोगे। इस पर युनहो कहता है कि मुझे नहीं पता, पर मैं अपनी माँ को बचाने की पूरी कोशिश करूंगा।
इस पर Aarang कहती है कि जेड एम्परर ने तुम्हें ये फ़ैन और ये हेयर पिन दी और तुम्हें भूतों से फाइट करना भी सिखाया और उन्होंने ही मुझे दोबारा ह्यूमन वर्ल्ड में भेजा और हम दोनों इस हेयर पिन की ही वजह से मिले। क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये सब कुछ जेड एम्परर ने प्लान किया हुआ है? इस पर यूनहो भी उसकी बात से एग्री होता है। इस पर Aarang कहती है कि वजह जो कुछ भी हो, मैं अपनी मौत का पता लगाऊँगी और वापस हेवन जाऊँगी। फिर वो यूनहो को केयर टेकर लेडी की मौत के बारे में बताती है और उनके मर्डरर को अरेस्ट करने के लिए कहती है। इस पर यूनहो नेक्स्ट मॉर्निंग ही दोलवे को कुछ गार्ड्स के साथ माउंटेन पर जाकर केयर टेकर लेडी की डेड बॉडी ढूँढने के लिए कहता है। इस पर ऑफिसर ली बैंक और ऑफिसर ये बैंक कहते हैं कि वक्त आ गया है कि हम डिसाइड कर लें कि हमें लॉर्ड चॉई की साइड पर रहना है कि Magistrate की साइड पर रहना है। इतना कहकर वो ऑफिसर ह्यूंग बैंक की तरफ़ देखते हैं तो वो दोलवे और गार्ड्स के साथ जल्दी जल्दी माउंटेन पर केयर टेकर लेडी की डेड बॉडी को ढूँढने जा रहे होते हैं। वो सभी लोग माउंटेन पर जाते हैं। ऑफिसर ह्यूंग बैंक ने अपनी साइड चुन ली थी। उन्हें एक ऑफिसर बनकर वर्क करना अच्छा लग रहा था। सारे गार्ड्स डेड बॉडी ढूंढ रहे होते हैं। तभी दोलवे ऑफिसर ह्यूंग बैंक से कहता है कि हमें डेड बॉडी मिल गई है, तुम जाकर Magistrate को बुला लाओ। इस पर वो तुरंत जाकर Magistrate को बुला लाते हैं। वो सभी डेड बॉडी को देखते हैं। तभी वहाँ Aarang आती है। यूनहो उसे डेड बॉडी को देखने से मना करता है, पर Aarang नहीं मानती। वो डेड बॉडी के पास जाती है और उनके हम्बुक से उनका छुपाया हुआ गूदुल का आईडी कार्ड निकालती है। इस पर यूनहो दोलवे से तुरंत गूदुल को अरेस्ट करने के लिए कहता है। दोलवे कुछ गार्ड्स के साथ जाकर गूदुल को अरेस्ट कर लेता है और उसे रस्सी से बांधकर काउंटी ऑफ़िस ले जाता है। तो रास्ते में सभी गाँव वाले ये देखकर बहुत खुश होते हैं और यूनहो की तारीफ़ करते हैं। इधर लॉर्ड चॉई को गूदुल के अरेस्ट होने की खबर मिलती है तो वो बौखला उठते हैं। इधर जुआल इस बात को लेकर परेशान होता है कि आखिर ली सियो रिम की मौत कैसे हुई थी और Aarang के पास उसकी डायरी कैसे आई और वो हमेशा ली सियो रिम के बारे में ही क्यों बातें करती है। इन सभी सवालों का जवाब ढूँढने वो विश लेडी के पास जाता है और उनसे पूछता है कि ली सियो रिम जो मेरी फियांसी थी, कहीं मैंने उसे भी तो नहीं मार डाला? इस पर विश लेडी कहती हैं कि हाँ, तुमने ही उसे मारा था, क्योंकि वो हमारा पीछा करती हुई उस खाली पड़े घर में पहुँच गई थी और उसने सब कुछ देख लिया था, इसलिए मेरे कहने पर तुमने उसे मार दिया था और फिर तुमने ही मुझसे इस मर्डर की यादों को तुम्हारे दिमाग से मिटाने के लिए कहा था, इसलिए मैंने उसकी यादों को तुम्हारे दिमाग से मिटा दिया था। विश लेडी उसे सब कुछ बताती हैं, पर जानबूझकर उसे ये नहीं बताती कि Aarang ही ली सियो रिम है। सारी हकीकत जान लेने के बाद जुआल शॉक्ड होता है और गिल्टी फील करता है और फिर चुपचाप वहाँ से चला जाता है।
इधर यूनहो के भिजवाए लेटर के जवाब में उसके फादर लॉर्ड किम योंग बो खुद उसके पास आते हैं और उसे बताते हैं कि उसके maternal grandfather first vice minister थे। उस टाइम लॉर्ड चॉई जज की पोस्ट पर वहां आया था और उसके बारे में उनके पास बहुत सी कंप्लेन आने लगी थी, तो उन्होंने उसे उसके क्राइम के लिए पनिश करने की कोशिश की। तो बदले में लॉर्ड चॉई ने उन्हें साजिश करके गद्दार साबित कर दिया और ब्रूटली उनकी पूरी फैमिली का मर्डर करवा दिया। पर तुम्हारी माँ किसी तरह वहाँ से बच निकली। फिर वो यूनहो से कहते हैं कि मैं जानता हूँ उसने तुम पर कभी ध्यान नहीं दिया क्योंकि उसने अपनी पूरी फैमिली को एक साथ मरते देखा था। वो इस सदमे से कभी निकल ही नहीं पाई। फिर वो यूनहो को समझा बुझा कर वहाँ से चले जाते हैं। यही ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.